दोस्तों, आज इस video में episoft ac sunscreen की जानकारी लेंगे जो माइक्रो एनकैप्सुलेटेड सनस्क्रीन होता है, साथ ही साथ मॉइस्चराइजर की तरह काम करता है। इस सनस्क्रीन को कब और कैसे लगाना होता है और किसको यह नहीं लगाना होता है, साथ ही साथ इसको लगाने से क्या क्या फायदे और नुकसान हो सकते हैं, सब कुछ इस video में जानकारी लेंगे। तो कृपया video को पूरा जरूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब कर मुझे सपोर्ट करें। यह spf 30 और बूट स्टार फोर प्लस मतलब फोर प्लस वाला सनस्क्रीन है। स्किन को दो तरह की सन रेज ज़्यादा नुकसान करती है, यूवीए और यूवीबी। यह सनस्क्रीन दोनों तरह की रेज से स्किन को प्रोटेक्ट करता है और सन रेज के अलावा भी ज़्यादा समय तक ब्लू लाइट में रहने से स्किन पर बुरा प्रभाव पड़ता है, तो यह सनस्क्रीन आईआर और ब्लू लाइट प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराता है। जब कभी भी आप सनस्क्रीन खरीदने जाएं तो इस बात का ध्यान रखें, जो लोग पहले से सनस्क्रीन इस्तेमाल कर रहे हैं वो जानते होंगे, बाकी जो लोग नहीं जानते उनको मैं जानकारी दे दूं कि जो सनस्क्रीन spf 30 और पी ए ट्रिपल प्लस वाला सनस्क्रीन होता है, बस स्किन को सन रेज से एक्सेलेंट प्रोटेक्शन करता है, तकरीबन 80 से 90 परसेंट प्रोटेक्शन करता है। बाकी जो सनस्क्रीन spf 30 से कम और डबल प्लस वाले होते हैं वो एवरेज प्रोटेक्शन करते हैं, और जो ऐसे सनस्क्रीन होते हैं जिनमें spf 50 और पी ए फोर प्लस होता है, ऐसे सनस्क्रीन चेहरे को 90 से पंचानवे परसेंट तक प्रोटेक्शन करता है, मतलब एक्सट्रीमली प्रोटेक्शन करता है। यह नॉन कॉमेडोजेनिक और लाइट वेट प्रोफाइल साथ ही साथ फ्री सनस्क्रीन है। जब कभी भी आप अपने चेहरे पर सनस्क्रीन लगाए, कभी भी आपको डॉक्टर की सलाह के बिना सनस्क्रीन नहीं लगाना है, क्योंकि सनस्क्रीन कई प्रकार के और अलग अलग स्किन के लिए आते हैं। मतलब जिस प्रकार हर किसी की स्किन अलग अलग होती है, उसी प्रकार सनस्क्रीन भी अलग अलग स्किन के हिसाब से आते हैं। तो आपको अपनी स्किन के हिसाब से ही सनस्क्रीन लगाना होता है, वरना सनस्क्रीन लगाने से जितने फायदे नहीं होंगे उससे ज़्यादा स्किन पर नुकसान हो सकते हैं। बात करें episoft ac sunscreen की, तो इस सनस्क्रीन को सभी प्रकार की स्किन वाले लोग लगा सकते हैं, पर जिनकी स्किन डैमेज हो या कटी फटी हो उस पर लगाने से बचे। बात करें कैसे इस सनस्क्रीन को लगाना होता है, तो धूप में जाने से 15 मिनट पहले इस सनस्क्रीन को लगाने की सलाह दी जाती है और सुबह दोपहर शाम लगाने को बताया जाता है। video देखने के लिए धन्यवाद।